नमस्कार मैं हूँ आशी स्त्री पाठी आपके साथ और ये है दो हजार तेईस की महाभारत पाटन मिधान सभा में चुनाव के दौरान सीम भुपेश बगेल को घेरने की बीजेपी ने कोशिश की सीम भुपेश बगेल ने इस पर निशाना साधा उन्होंने कहा गुजरात य की जिम्मेदारी उन्हीं की रहती है पिछली बार की तरह ही रिकॉर्ड मतों से जीत होगी देखिए पिछली जान सब हम भी जब मैं प्रदेशाद धेक्स के रूप में चुनाव लड़ा तो वहां सांसी उसमें ने कहा कि विधायक तो मैंने एक बार बना लेकिन प्रदेशाद धेक्स के जिम्मेदारी मुझे पार्टन ने दी है राहुल जी ने दी है और चुझे मुझे पूरे प्रदेश में मुझे भ्रमन करना है तो जैसे पहले चुनाव प्रजार करता था वैसे नहीं कर पाऊंगा तो वहां पाटन के कारकरता हुने का यह लड़ाई हमारी है आपके लामांकन भरिये और चुनाव हम लड़ लेंगे तो जब मैं खुद लड़ता था उससे घाई तीन गुना अधिक से वहां के सांथियों ने जीता है मुझे तो अभी भी मैं जाओंगा अपने सांथियों से पूछूंगा और कारकरता तेजी लड़ाई अपने हाथों में लेंगे तो वो गुजरात से आये महाराश्या कहीं भी आ जाये कोई फर्क नहीं पड़ता पार्तन में कांग्रेस की से मधिलेश साकोर हमारे साथ मौझूद है मिथिलेश डबल उतसव है इसमें प्रचार का उतसाह तो है हिस साथ राहुल गांधी को जो राहत मिली है उसका भी जिक्र करना भी नहीं भोले कि आज जब जिस तरह से बीजेपी के लोग कहते हैं कि गुजरात से महराज यहाँ पर नेता गणा आएंगे और पार्टन में लोग यहाँ पर विधान समझ चुनाओं के लिए आएंगे और वे ही यहाँ पर पूरी चुनाओं की कमाई समझेंगे तो उन्होंने इस परश्ट ने कहा था कि आप अपना काम किजिए हां पर हम चुनाओं लड़े और ने दम खम के साथ चुनाओं लड़ा और तीन गुना जो अधिक मतों से जीता आया था इस बार भी विधान समझा की चुनाओं नजदीके इन्होंने साफ तर पर कहा है कि हमेशा जो कार्करता यहां से चुनाओं लड़े रहें इस बार भी कारकरता से चुनाओं लड़ेंगे और जिब कारकरता चुनाओं लड़ेंगे तो जिस तरह से पीछली जीत होई थे उससे अधिक जो यह इसा के साथ में लड़ेंगे और भारी मतों से यहांपर विजय होगी कॉंग्रेस की जीत होगी भारते जंदा पार्टी की वो जो लास्ट मिनट वाली स्ट्राडरजी होती है प्रचार के समय में वो महराश्चा और गुजरात वाली स्ट्राडरजी मिथिलिश का बीजेपी वही यहांपर अप्लाई करने वाली है कि चुनाव से कुछ समय पहले सभी जो आसपास लगते राज्जे हैं वहां के बड़े नेताओं को बुला कर यहां के लोगों को प्रभावित किया जाएगा क्या उसी संदर्ब में यह बयान था निक्षित रूप से अब इसके पहले भी देखा गया था कि बीजेपी जो है काफी सेंसेटिव है 36 गड़ को लेकर खास पर पर वैसे अन्य राजियों में भी यहां पर चुनाव होने के लेकिन 36 गड़ उनका केंद्र बिंदू है 36 गड़ में देखे जिस सरे से देखा गया है कि पूर में भी अवित्शा का दो तीन बार दोरा हो चुका है बाकि बड़े नेताओं का भी यहां आने जाने का सिलस्रा जा रही है तो यह अंदासर लगा जा सकता है कि यह 36 गड़ को लेकर उनके किस तरह से स्टेटिक जी है क्यों वो 36 गड़ को केंद्र बिंदू रखके चल रहे हैं इनका यह मानना है कि 36 गड़ को जीत लिया मतलब बहुत बड़ी ताकत जो है काफी जो है कांग्रेस को आगात पहुचेगा यही वज़ा है कि BJP को केंद्र बिंदू रखकर BJP च सिलस्रा जारी है हो सकता है आने वाले जो सबे में जब चुनाओं की तीथी नजदी होगी ऐसे में बड़े नेताओं का यहां आना जाना हो वे पूरी तरह से कॉंग्रेस को घरने का प्रयास करेंगे लेकिन भूपेश बेगिल ने पहले यह इस पश्ट कर दिया है कि वे ख खुद भी चुनाओं जीतेंगे बिल्कुलर चुकि मिदले शस्वभाविक हो जाता है ऐसे समय में 36 गड़ को लेकर के भारती जनता पार्टी इतने जादा ललाई तिया इतने जादा जोर क्यों लगा रही है इस बात से आप इसका अंदाजा लगा सकते हैं कि जब पूरे देश में कथित जो सुनामी चल रही थी भारती जनता पार्टी की उस सुनामी में उस तुफान में उस लहर में भी 36 गड़ को कॉंग्रिस अपने कबजे में लेने में काम्याब रही उस दोर में जब खुद भारती जनता पार्टी की यहां पर बीते 15 सालों से सरकार रही थ ये 36 गढ़ वाकई में गढ़ सावित हुआ और ये स्थिती कॉंग्रेस पार्टी एक बार फिर से दोरानी का प्रयास करेगी कि एक बार फिर से चुनाव जीत कर यहां सरकार बनाई जाया और भूपेश बगेल का नित्रत्व यहां 36 गढ़ कॉंग्रेस के लिए चबलपूर से बारी खबार जहां चिंदवारा में राम कथा का आयोजन जिस पर गुरे मंतरी नरुत्तम मिश्रा ने कॉंग्रेस पर तीखा हमला बोला कॉंग्रेस के लोग इच्छा धारी है नरुत्तम मिश्रा का कहना जब चुनाव आते हैं तब इन्हें मंदिरों और आको भी ये खत्म कर देते हैं नरुत्तम मिश्रा ने कॉंग्रेस पार्टी पर निशाना साथते हुए ये बयान दिया कॉंग्रेस ऐसी पार्टी है कि वो इस तरह के विसे धूलती रहती है टीवी और टीटर तक पर ही कांग्रेस जंदा है नीचे तो आपको कहीं कोई जनान दुरन करती मिले की निए और इसलिए ऐसे विवादास पर दिवसे जिन पर विभाजन की रेखा किस्ती हो कांग्रेस ती राजनीती सिर्फ जाती हो में बागने तक ही रह गया जो बिढ़ायक के पुत्र नहुत पर रखार उसको तो कारवाई होगी है कि इस भी इस्टर्ड हो गया है और विदिशा में कैलाश विजेवर्गिये का एक वीडियो वारल हुआ पूर्व मंत्री लक्ष्मी कांत शर्मा के विशे को लेकर दिया गया बयान जिसमें व्यापम मामले में आरोपी रहे पूर्व मंत्री लक्षमी कांत शर्मा को कैलाश विजेवरगिया ने निर्दोष बताया जब भी लक्षमी कांत का जिक्र आता है मन भराता है लक्षमी कांत सीधे सीधे निर्दोष रखती थे कैलाश विजेवरगिया ने कहा कभी-कभी हाथ की लकीरों में ऐसा योग होता है कि निर्दोष शक्स को भी जेल जाना पड़ता है फिर पोर्ट से बरी भी हो जाते हैं मगर लक्षमी कान शर्मा ने जो कुछ जेला उनकी पीड़ा मेरे मन में सदा रहेगी सिरोंज में कारेकर्टा सम्मिलन को संबोधित करते हुए लक्षमी कान शर्मा को उन्होंने याद किया लक्षमी कान जी विधायक थे मत्री थे लक्षमी कान जी का जब जिक्र होता है तो मत बचाए एक निर्दोष वेक्तिपन जो भी भुनिया तारोप लगी की निशित रूट से हर वेक्तियों को जानता है क्वो यह मानता है कि लक्षमी कान जी सब कुछ कर सकते हैं कि रिष्प्रकार का खोश्चा है नहीं कर सकते हैं जिसके पारण मो यह है तो सिरोंज में केलाश विजेवरगिये का ये जो वीडियो सामने आया और एक छवी जो बन गई है उस छवी को दोबारा से साफ सुतरा करने का एक प्रयास चुकि जिस तरह से वीडियो सामने आया और इस वीडियो में साफ देखा जा सकता है केलाश विजेवरगिये किसी भी तरीके से कोई भी पोर कसर यहां पर भारती जनता पार्टी के आगे प्रचार के लिए छोड़ना नहीं चाते चुकि जिस तरह से लक्ष्मिकान शर्मा का ना व्यापम मामले को लेकर सामने आता र ग्वालियर में स्वरन रेखा नदी के ऊपर एक हजार करोड की लागत से बनने वाला एलिवेटेड फ्लाई ओवर रोड मध्य प्रदेश का ऐसा पहला फ्लाई ओवर रोड होगा जो किसी नदी के ऊपर बन रहा है और अब इसी पर बीजेपियर कॉंग्रेस के बीच सियास तेज हो चली है यह जारा है कि एक हजार करोड की लागत से बन रहे एलिवेटेड रोड से ग्वालियर शेहर की आठ लाग से ज्यादा आवादी को ट्राफिक जाम से निजात मिलेगी यही वज़े है कि बीजेपि अलिवेटेड रोड को 2023 के विधान सभाचुनाव में जीत के लिए मास्टर स्ट्रोक मान रही है यह एक बहुत ही अभिनाव यह प्रयोग वालियर होने जा रहा है कि किसी नदी पर मद्वेश में पहली बार 16 किलूमिटर लंबा इलिवेटेड रोड बन रहा है इसके बनने से ग्वालियर की तकदीर और तस्वीर दोनों बद लेगी लगभग 85% जो हमारे ट्रैफिक है जो आए दिन हम शेहर में जामकी सिती का सामना करते हैं ट्रैफिक की विवस्ता बहुत गड़बड हो जाती है उस ट्रैफिक की विवस्ता दे 85% रहात ग्वालियर की जंतों को मिलने वाली है इतना बड़ा रोड इस तरीके का रोड गवालियर पहली बार बन रहा है और मद्वदेश में पहली बार बन रहा है कॉंग्रेस का कहना है कि ग्वालियर शहर में फ्लाइ ओवर एलिवेटेड रोड सिर्फ हवाई मिसाइल है कॉंग्रेस मले सतीश से करवार का कहना है कि जब तक ग्वालियर शहर भर की बदहाल सड़कें और सीवर दुरुस्त नहीं होते तब तक शहर की तस्वीर नहीं बदलने वाली तो फिर नीचे की सड़कें बंती के उपर हवाई हवाँ में चलते लेते यह हवागी सरकार नहीं चलेगी जमील की सरकार चलेगी ग्वालियर शहर की तीन विधान सभा सीटों में से सिर्फ ग्वालियर सीट पर बीजेपी के प्रत्युमन सिंग तोमर MLA है जबकि ग्वालियर पूर्व विधान सभा सीट से कॉंग्रेस के सतीश सिकरवार और ग्वालियर धक्षन विधान सभा सीट से कॉंग्रेस के प्रवीन पाठक MLA है वहीं Elevated Road ग्वालियर के इन तीनों विधान सभाक शेत्रों से होकर गुसरेगा ऐसे में बीजेवी को उमीद है कि Elevated Project के चलते ग्वालियर विधान सभा सीट पर उनकी जीत का आकड़ा बढ़ सकेगा सुशील कौशिक News 18 ग्वालियर और एक छोटा सा ब्रेक यह ले रहे हैं जल लोटते हैं